हेलो बच्चों, आज मैं तुम लोग को कॉम्प्लेक्स नंबर में एक क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ और इस तरह से मिलते जुलते क्वेश्चन अक्सर दिखाई देते हैं। तो बच्चों इसमें देखो लिखा हुआ है कि the number of complex number satisfying this बराबर दिस बराबर दिस, ठीक है। तो मॉड जेड प्लस फाइव बराबर मॉड जेड माइनस फाइव बराबर mod z minus five i लिखा हुआ है। इसका जो मतलब है, मॉड का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो हमको ये समझना पड़ेगा कि मॉड का मतलब क्या होता है। मॉड का मतलब होता है डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन. जैसे अगर मान लीजिए कोई कॉम्प्लेक्स नंबर, देखो पहले मैं इसका पूरा बेस बता दे रहा हूं, उसके बाद फिर हम इसको सोचेंगे कि कैसे होता है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कोई कॉम्प्लेक्स नंबर z यहाँ पर है, तो ओरिजिन से जो डिस्टेंस होती है उसे हम मॉड z कहते हैं। अगर सिर्फ मॉड z की बात करें तो ओरिजिन से डिस्टेंस होती है वो उस पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस है, ठीक है। अच्छा, अगर मान लीजिए z1 z2 दो पॉइंट है और हमें इन दोनों के बीच में डिस्टेंस निकालना है, तो हम इसके बीच में जो ये डिस्टेंस है ना, ये जो दिख रहा है, इसको हम लोग लिखते हैं mod of z2 minus z1 या mod of z1 minus z2। Mod के अंदर z1 minus z2 लिखो या z2 minus z1, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मॉड है, अंत में under root a square b square करके पॉजिटिव हो ही जाएगा। देखो जैसे z बराबर अगर a प्लस आई बी है तो मॉड z बराबर क्या हो जाएगा, under root a square plus b square, ठीक है। और a प्लस आई बी का मतलब होता है वास्तव में ये पॉइंट a कॉमा बी है, ठीक है। हम z को ऐसे भी लिख सकते हैं a कॉमा बी। अगर z बराबर a कॉमा बी ऐसे लिखा हुआ है ऑर्डर्ड पेयर वाले फॉर्म में, तो इसका मतलब a कॉमा नहीं a प्लस आई बी, ठीक है। तो z क्या होता है, एक पॉइंट होता है। अगर z का ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना है तो उस पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस निकाल देते हैं और under root a square plus b square का रूल लग जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पर a ये है, b ये है, और पाइथागोरस रूल से ये जो डिस्टेंस आती है under root a square plus b square से, ठीक है। तो अगर z1 माइनस z2 लिखो या z2 माइनस z1 लिखो मॉड के अंदर, तो उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि under root something square plus something square जब करोगे तो वो ऑटोमेटिक पॉजिटिव ही हो जाएगा। तो z1 माइनस z2 mod का मतलब होता है कि z1 और z2 के बीच में डिस्टेंस, ठीक है। तो अब जैसे अब ये ये जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हो निकला, इसका मतलब निकला कि z का माइनस फाइव से डिस्टेंस। अब मैं मैंने, मैंने माइनस फाइव क्यों कह दिया, क्योंकि z1 माइनस z2 यहां पे अभी आपने फार्मूले में देखा, अगर मुझे किसी कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए ये दिखाना है कि वन से दूरी वन कॉमा जीरो से, ठीक है, तो ये जो डिस्टेंस होगा ना z माइनस वन का मॉड लिखेंगे, ठीक है।
ये वन प्लस जीरो आई लिखा हुआ है वास्तव में वन प्लस जीरो आई, ठीक है। तो z minus one plus zero i का होल मॉड मतलब z माइनस वन, ठीक है। तो जब कभी हम कॉम्प्लेक्स नंबर पर मॉड लगाते हैं तो वो एक डिस्टेंस का मीनिंग देता है, और अगर ये दो अलग अलग कॉम्प्लेक्स नंबर हैं तो ये इन दोनों के बीच में डिस्टेंस होता है। और ऐसे ही अगर मान लीजिए z प्लस वन कर दिया जाए तो इसका मतलब होता है z minus of minus one, तो इसका मतलब ये हुआ z का माइनस वन से डिस्टेंस, तो ये z माइनस माइनस वन का मॉड मतलब क्या निकलेगा, z प्लस वन का मॉड, ठीक है। तो जब कभी आपको डिस्टेंस बताना हो, मतलब किस पॉइंट से डिस्टेंस निकालने की बात हो रही है, तो पहले आप यहाँ पे माइनस कर लीजिएगा ताकि पता रहे कि किससे आपको, किस पॉइंट से आपको डिस्टेंस निकालनी है। तो अब समझ में आ गया मॉड का कॉन्सेप्ट। तो मॉड का कॉन्सेप्ट होता है डिस्टेंस, और मॉड का अक्सर यूज किया जाता है तुम्हारे एग्जाम में। तो अब देखो ये जो लिखा हुआ है ज्योमेट्रिकली इसको समझते हैं कि आखिर इसका मतलब क्या है। इसका मतलब है कि z का जो डिस्टेंस है वो बराबर दिया हुआ है और तीन पॉइंट से। तो देखा जाए तो ये जो लिखा हुआ है ये क्या लिखा हुआ है, z minus of minus five का मॉड बराबर z माइनस फाइव बराबर इधर z माइनस फाइव आई, ठीक है। चलिए तो अब इसको देखते हैं कि आखिर कौन से तीन डिस्टेंस बराबर है। तो माइनस फाइव तो यहाँ पर होगा, ठीक है, प्योरली रियल है, है ना। माइनस फाइव से डिस्टेंस, z का माइनस फाइव से डिस्टेंस, इसका मतलब ये निकला कि z का प्लस फाइव से डिस्टेंस, ठीक है। तो प्लस फाइव कहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा, ठीक है। तो प्लस फाइव से डिस्टेंस, हाँ, और प्लस फाइव मतलब five plus zero i, five comma zero, z minus five. जब कॉम्प्लेक्स नंबर में हम रियल एक्सिस पर फाइव लिख रहे हैं तो मतलब फाइव प्लस जीरो आई, ठीक है। और z माइनस फाइव आई का मतलब क्या निकला, z का फाइव आई से दूरी, तो ये रहा फाइव आई, ठीक है, ये फाइव आई, ठीक है, इधर इमेजिनरी एक्सिस पर। तो ये जो z जो ये लिखा हुआ है ना, ये वाला, ये z और ये z, ये z एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर है जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर है। Z एक ऐसा पॉइंट है जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर है, तो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर आने वाला पॉइंट ये ओरिजिन ही अकेला हो सकता है। ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है। वास्तव में देखा जाए तो कुछ सिचुएशन ऐसे बन रही है, z यहाँ पर लाई कर रहा है, ठीक है। Z का माइनस फाइव से डिस्टेंस बराबर z का फाइव से डिस्टेंस, z का माइनस फाइव से डिस्टेंस बराबर z का फाइव से डिस्टेंस और z का फाइव आई से डिस्टेंस, ठीक है, ये बराबर है। तो z सिर्फ एक ही पॉइंट हो सकता है, वो भी ओरिजिन। तो यहाँ पर the number of complex number पूछा गया है कि ऐसे कितने कॉम्प्लेक्स नंबर्स एग्जिस्ट करेंगे, मतलब ऐसे कितने पॉइंट्स एग्जिस्ट करेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर का मतलब होता है पॉइंट। तो जब तुमसे कहा जा रहा है ऐसे कितने कॉम्प्लेक्स नंबर एग्जिस्ट करेंगे, तो मतलब आपसे कहा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसे कितने पॉइंट्स होंगे जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर हैं, ठीक है। तो हम आंसर क्या देंगे, ऐसा सिर्फ एक पॉइंट है जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर है, तो इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो कभी भी मॉड में जो है z लिखा हो और समथिंग प्लस माइनस करके लिखा हो, तो वास्तव में उस z का उस पॉइंट से डिस्टेंस के बारे में बात हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर ये कर दिया जाए z minus z one whole mod बराबर z minus z two whole mod बराबर z minus z three whole mod, अगर ऐसे कर दिया जाए और कह दिया जाए कि z one z two z three are non collinear, ठीक है, z one z two z three एक ही लाइन में नहीं है, तो बताओ z के number of values of z, मतलब number of complex number which are satisfying this, मतलब z के बारे में पूछा जा रहा है कि z कितने z एग्जिस्ट करेंगे जो इसको सेटिस्फाई कर जाएं। अगर z1 यहाँ पर है, z2 यहाँ पर है और मान लीजिए z3 यहाँ पर है, हाँ, तो ऐसे कितने कॉम्प्लेक्स नंबर हैं जो इन तीनों सेम डिस्टेंस पर होगा। जाहिर सी बात है ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, ऐसा सिर्फ एक ही पॉइंट एग्जिस्ट करेगा जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस पर है। और सबसे बड़ी बात है कि z1 z2 z3 से मिलाने वाले, z1 z2 z3 से पास करने वाले सर्कल का सेंटर ही तो है ये। तो z is the centre of the circle which is passing through z1 z2 z3। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है तुम्हारे एग्जाम में कि if z is satisfying z minus z one mod बराबर z minus z two mod बराबर z minus z three mod, then option में लिखा होगा कि z is representing ellipse, perpendicular bisector, है ना, तरह तरह का ऑप्शन होगा। तो उसमें एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि z is the centre of a circle which is passing through z1 z2 z3, ठीक है। तो z1 z2 z3 से पास करने वाले सर्कल का सेंटर ही होता है। तो यहाँ पर भी z1 z2 z3 मतलब तीन पॉइंट से पास करने वाले सर्कल का सेंटर ही है, और सेंटर हमेशा यूनिक होता है, है कि नहीं। तो जब इस तरह से जब तीन डिस्टेंस आपस में बराबर दी हुई होंगी तो उस समय आप सिर्फ नंबर ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर में एक ही वन आंसर दीजिएगा, सिर्फ एक ही कॉम्प्लेक्स नंबर है जो इसको सेटिस्फाई करेगा। और अगर कोई और ज्योमेट्री में अंदर घुसता है तो वो एक सर्कल का सेंटर, जो z है वो एक सर्कल का सेंटर होगा और सर्कल पर z1 z2 z3 ये तीनों पॉइंट्स होंगे, ठीक है। समझ में आ रही बात? चलिए, तो बहुत अच्छे से इसको आप समझ लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। चलो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय बाय।